परस येता नेपाली समाज मा थाइराइड सम्मंदी स्वास्ते समस्या चुनवती कारूप मा देखा परेको शा। अधिकांग सो बीस तेखी 40 परस उमेर समुह का रकती पया उस्थामा साथी बर्सका प्रावड हरूमा समेत थाइराइड को समस्या देखियेको श्वास्ते कर्मिहरू को भनाई छा। थाइराइड सम्मंदी स्वास्ते समस्या बाटा छुटकारा पाउने कसरीता। इंडुक्राइनोलोजी, मेटाबोलिजम तथा डाइवेटिज विसेसग्य डॉक्टर जोती भत्राई को सलहा सुना। ज्ट बॉक्साइबर ले मानेजना सकने रोभ वयो वहाई तपींछ बड़ी वहाई तेला गटाय। कुरुपरिंच, ठीक कमा ले राइनच, यह शंतुलन मिलाउनी मात्र हो, तर शरीर मान नकारत्म यो उंच तयो उंच तयो उंच बने लिस्ट गने लो यो उंच भने वही ना, किना मने यो समय चीज अरगो साधान तरी गाले समाधान, विशेश रुपा, गर्ववथी माईला जाले से रहते हमा बशेरा, थाइरोड को दभाई बंदन अवरी गना दोगरुपा, जो उननर्मल लेबल मा राखे विए उनर को बच्छा राम जाय बढ़चा नहीं, तर शरी तयो भाई रोग जे चा तयो ब्रह्म जादाच, खराब ओलावराब तर बश्तमार मारम तर श् तर थाइरियर बनीचे विपुती है तर रोग लाएको भाँचे खेला म जला पोरानो कंचेट रेला कुताल खेला कुछा। ऐसे से रोग चाहे एंडोक्रीन हर्मोनेल गडबडी को रोग हुन्च आउसएदी खाय राहे इनिको भग बहा बने रोपा निको भग मा निनुग है। पर दिए नेख को थाली संतुलन मिलाक मात्र होगे, तो भनाई मा फरको होगे, निकोई बना उन्ना सखते हो लोग, यो नका अनात्म टोन भाको किसी मिले बोलन भायना, यह लाइछ ही उपचार होँच, अनादेर जीवन बिता होगेंच, नर्मल होगे लोग, तो दबाई खा लेट धूरे शेने 7 के बॉनना शेह न खाती होुँशु जम Theme से अप्रेशन खावला चाए चांखरे जों जो इन तैबलेट कु ऑल फाईना उदेनन Ist मंदा काहली जो त्यो खाना मुद्यरण से ब्रूमी अमता मटिवी पेट में गोलाय बढेर है थेरेलाई डायगेटीस प्रेषर, मुटगोलोग आपकोना लिया से पहां प्राइड को रोग डर लाग दो मनने उचे गलत हो एकदम सजीली तरिकाले मैंने जुन्छा रसांचानों बच्छा आरो जो ब्रीदी विकास पाचे ना हाइटे बड़ा से ना पने ये थायरोड जो पर सहे बरने भुजे रहा हमले रीफार गरनों पर नसकने बिपन रही चा पर कार लेचे उन्हों राचेक अपग गर उपचार गरने वेवस्ता भाए देखी उन्हों रामरोड संग जीवन यापन गरने सक्छन पसी जाब सब गरे रामरोड कमाई गर खाने सक्छन डाक्टर भट्राय ले भनुभाय जस्ताई थाईराइड रोग बार्ट बचने एक मात्र उपाय भने को समय समय मा थाईराइड हार्मोन को रखत परिक्षन गरने र रोग भाय मा समय में उपचार गरने हो यस भायक आयोडीन युक्त नून तथा खाना खाने अनावसिक रुपमा एक्सरे सेटी स्कैन आदी पटक पटक न गरने तनाव चिंता र हतासलाई निवनी करन गरने धेरे चिया कफी तथा चुरोड न खाने एवम स्वास्थ र सक्रिय जिवन साईली अवलंबन गरनु प